दोस्तों वही हुआ जिसकी उम्मीद थी इरान के खिलाफ एलान जंग हो चुका है सलाम नमस्ते सस्रीकाल मैं हूँ रजा और आप देख रहे हैं रजा ग्राफी आपको पता है कि इस वक्त इसराइल ने कई बार इरान को धंकी डिजा ली कि अगर न्यूक्लियर पावर न्यूक्लियर हत्यार इरान ने बनाने की कोशिश की तो हम सीधा उस पर मिलिटरी ऑपरेशन करेंगे आपको बता दूँ कि इसको लेकर इसराइल और अमरीका के बीच में मदभेद भी हुए दोनों एक दूसरे से एगरी नहीं थे अमरीका का कहना ये था कि इसराइल को हमला नहीं करना चाहिए इरान पर अगर इसराइल ने हमला किया तो काफी बड़े नुक्साना जेल सकता है ऐसे में आपको बता दूँ कि चार दिन बाद ही गिरगिट की तरह रंग बाइडन प्रशासन ने बदल लिया है जो इसराइल के खिलाफ कई जगा बोल चुका था यानि अमरीका पिछले 7-8 दिनों में कई बार इरान के उपर हमला करने से रोकते हुए वार्निंग और चेतावनी दी थी इसराइल को की भाई साब मत करना इरान पर हमला वरना जादा नुक्सान उठाना पड़ेगा चुकि इरान ने भी अमरीका को भी धंकाया और इसराइल की धंकियों के बावजूद पूरी तरह से मिल्टरी अपनी तयार करके जंग के लिए तयारी कर चुका है ऐसे मैं आपको बता दूँ कि अब गिर्गिक की तरह फौरन अमरीका ने रंग बदला और अब अमरीका का नया बयान सामने आया है अमरीका के टॉप जर्नल ने सीधा सीधा ये कह दिया है कि अगर न्यूक्लियर टॉक यानि जो बादचीत इरान के साथ बाइडन प्रशासन करने वाला है अगर वो फेल हो जाएंगे तो हम मिलिटरी अपरेशन्स करने के लिए तयार है सेम वही जबान का इस्तेमाल किया जो इसराइल इस्तेमाल कर रहा है यानि इसराइल का अंदर ही अंदर बाइडन प्रशासन पे प्रेशर जो था वो पूरी तरह से काम्याबी से प्रेशर बना और काफी बड़ी काम्याबी इसराइल को मिली अब इसराइल और अमरीका फिर से एक साथ एक ही लहजे में इरान के खिलाफ बोलते नजार आ रहे हैं इसी लिए एक बार फिर से इरान सही साबित हुआ कि अमरीका में सरकार किसी की भी आए लेकिन उसकी policy यहनी अम्मरीका की policy एरान के लिए नहीं बदले siitä लेगी इसी तरह से ईरान की policy रिवल और ऑंमरीका के लिए नहीं बदलेगी लेकिन उनका एजंडा वही रहेगा इन दोनों का वही एजंडा रहेगा इरान के की बात सही साबित हुई जी हां दोस्तों अब मामला ऐसा है कि दा टाइम्स ऑप इसराहिल आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं टॉप यूएस जर्नल सेज इरान वेरी क्लोज टू बॉम प्लांग्स आर रेडी इफ डिपलोमेसी फेल यानि अगर हम लोग बातचीत करने में फ इरान से फेल होती है तो हमला कर देंगे आपको बता दूं कि इसी रिपोर्ट में ये भी बात की गई है कि IAEA यानि इंटरनेशनल एटॉमिक एनरजी एजिंसी जो संस्था है उसने अभी इरान का दौरा करते हुए आकर क्लीन चिट इरान को दी उसके बावजूद इसरा की दोनों बड़े बड़े अखबारों पर ये इस रिपोर्ट को जाना इस बात की दलील है कि इसराईल नहीं अमरीका पर प्रेशर बनाया था जो कि इसमें इसरायल कामयाब हुआ दोस्तों इसके अलावा आपको एक बात और बता दूं कि एक तरह तो धंकी बड़ा लहजा उन्होंने कहा कि हमारे जो प्रेजिडेंट हैं बाइडन उन्होंने कहा है कि इरान बेहत करीब है न्यूक्लियर हासिल करने में जी हां इसके बाद उन्होंने कहा कि इरान काफी मजबूत हो चुका है और इरान की मिजाइल ताकत को अमरीका ने एकसेप्ट करते हुए इस बात कि टॉप जर्णल ने मेर्केंजी ने कहा कि फिछले चार पांच सालों से ईरान ने जिस चीज पर सबसदादा backwards किया जिस प्लैटfork को सबसदा मजबूत किया है वो है इरान का इसी वजह से एरान की मिजायले काफि मजबूत हैं काफि अच्छी उनकी शमता और उनका सामना करना काफी खतरनाक भी है आपको बता दूं कि एक तरफ अमरीका का ये बयान कि हम एरान पर हमला करेंगे और अमरीका के जर्णल का एक तरफ ये भी कहना कि एरान की मीजाइले काफी खतरनाक है इस बात के दलील है कि एरान इसराइल और अमरीका दोनों पर जाहूं रजा और आप देख रहे हैं रजाग्राफी जैहन।